नमस्कार दोस्तों, सुवागा थे आपका एक वार इंट्रेस्टिंग वीडियो में लास्ट मन्थ मैं लक्जंबग में था दो रिजन्स की वज़े से पहला तो मुझे पता लगाना था कि इस कंट्री को रिचस कंट्री इन वर्ल्ड क्यों कहा जाता है और दुसरा क्या वाकई यहाँ पर लेबर शॉटेज हो रही है तो यही रियालिटी आज इस वीडियो में शेर करने वाला हूँ जो लोग नहीं जानते हैं लक्जंबग के बारे में लक्जंबग कंट्री जो है योडोपी और शेन्जन देशे काफी स्मॉल कंट्री यहांके population भी 6.6 लैक्स है और इंट्रेस्टिंग फैक्ट यह कि आधी population यहां की जो है foreigners की होगी तो foreigners का काफी scope हो जाता इस कंट्री में यहां पर आपको क्यों आना चाहिए, तो first reason इसके कहा जाता है, world की reaches country तो वाकई में है, अगर मैं इसे और European देशों से compare करूंगा, तो यहां की salary का structure जो है, आपको जादा मिलने वाला है, और इसी से मेरा second point आता है, यहां पर अगर हम salary के specifically amount ही बता दूँ, तो यहां पर year average salary मि तो 4000 यूरो, इंडियन रुपीज में साड़े तीन लाग रुपे, वाकई में यह salary यहां पर है, यह मान सकते हो आप, अब अगर हम unskilled की बात करें, minimum level पर salary की बात करते हो, कि यार हमें तो तो यह बता दे दिपानशु कि कम से कम कितनी मिलेगी, तो कम से कम में अगर आप unsk तो 2500 यूरो पर year पर मंत मिल सकती है, और अगर आप skilled हो और कम से कम की बात कर रहे हो, तो 3000 यूरो पर मंत मिल सकती, यह amount है, अब salaries तो मैंने बता दी, अब आप बोलोगी in hand कितना होता, यही सबसे important fact यहां पर होता है, तो अगर मैं tax session की बात करूँ, तो screen पर आपको पहले tax calculator के through ही बताता हूँ, मैंना already है na, जो है, selections कर दिया, individual हो गया है, annual salary मैंना बता दिया, average annual salary लिए, तो अब इसका tax कितना लगने वाले है, वो check कर दे, तो यह देखो, 24.4% आपका tax लगने वाला है, अगर 48,000 यूरो की salary पर annual, तो आपको 36,000 के असपास आपका in hand आपको मिलने बाला है, अब इसके बाद ही calculations हम लगाएंगे living expenses के, जो कि हम forward आगे इसी वीडियो में बात करने वाले है, और के reasons हो सकते हैं, spouse को लेकर आ सकते हो, यहाँ पर जो है, public transportation free होता है, शेंजन देश है, तो इसी residence permit की वज़े, आप Belgium घूम सकते हो, जर्मनी मतलब और 27 देश है, अब तो दो और एड हो गए हैं, तो उनमें भी घूम सकते हो, और यहाँ का visa ratio काफी है, मतलब एक बार आपके पास job offer आ गया, तो आपको visa की चिंता नहीं करनी पड़ेगी, employment rate भी यहाँ पर 4.9% है, तो काफी reasons है, जिसकी वज़े से, I would suggest कि हाँ, move होने लायक तो है लगज लेकिन उसके पहले जानना है कि किस field में actually में jobs यहाँ पर रहे वाले है, तो इस screen पर देख पा रहे होंगे, यह 2023 का stats है, यह वारी fields में अगर आप job apply कर सकतो 100% आपको job मिल जाती है, अभी जो 2024 के लिए रखागा है, वो healthcare में सबसी जादा jobs मिलने वाली है, उसके बाद construction में स लोड़ी बहुत मशक्कत आपको करनी रहेगी, अगर हम specifically किन किन इंडस्ट्री में या किन किन companies ने सबसे जादा hiring के तो screen पर देख पा रहे होगे, हजारों में hiring हुई इन major companies, यह सबसे बड़ी companies है यहां के लग्जंबग के, अगर हम websites की बात करें तो यह काफी सारी websites से जि इसका नाम है Eurus Luxemburg, उसका मैं डेमो जो है job application आपको बताता हूँ पहले तो, so यह link जो है मैं description में mention कर दूँ है, Eurus Luxemburg के portal पर आपको आना पड़ेगा सबसे पहले, यहां से बहुत सारी information आपको मिल जाने वाली है, जैसे यहां पर पहले आप sector select कर सकते हैं, जिस भी sector से बिलॉंग करते हो, contract type select कर सकते हो, contact nature select कर सकते हो, education level जैसे मैंना master select कर दिया है already, work experience मेरे पास को experience नहीं है, तो बहुत सारी jobs according to filters आपके पास आजाएगी, और यहां पर मैंना already login कर लिया है, तो आपको भी login करना पड़ेगा, और login करने के लिए आपको सबसे पहले आपका CV चा और यहां से आप cover letter बहुत अच्छा सा प्रिपेर कर वा सकते हो, और उसके according यहां पर apply कर सकते हो, तो CV शुट भी align with the job that you are applying to, और cover letter का description आप यहां से थोड़ा बहुत copy कर सकते हो, अच्छा, for example, अगर मुझे इसके लिए apply करना है, तो यहां से apply क्लिक करेंगे, 8 days पहले की यहां से apply now क्लिक करके, फिर email वगरा डालके, जो है application होगी, तो इस तरीके से बहुत सारी jobs आपको मिल जाएगी, जिनके लिए आप application करते हो, यह तो Amazon की थी तो आपको Amazon के portal पर ले गई, ऐसे ही काफी other jobs भी मिल जाएगी, यहां पर जैसे अभी वापी से हम sector select कर लेते, for example, आप cleaning में करना चाहते हो, तो cleaning की आपको, मैंने master select कर दिया तो इसलिए वह आ नहीं रहा है, तो आप cleaning के बहुत सारे options आपको मिल जाएगे, for example, आप जो है IT में देखना चाहते हो, तो IT के बहुत सारे examples आपको मिल जाएगे, ठीके, तो इस तरीके से दोस्तों यहां पर job search कर सकते हो और apply कर सकते हो, तो अब तो आप यह समझ को कि job application कैसे होती है, यार काफी jobs में आपको एना French language के requirement होने वाली है, तो आपको बड़ी मेहनत से find करना पड़ेगा English language वाली jobs, now, अगर हम recruitment agents की बात करें, तो recruitment agencies जो government authorized in Luxembourg की तरफ से, वो screen पर दिख पा रहे होगी, यह क्य recruitment agencies में आप इनको अपना CV forward करोगे, और यह फिर है ना, जो है, लुक करेंगे कि आपके लिए कोई vacancy है, यह नहीं है, तो यह तरीके से आपकी help करते हैं, उसके लिए कुछ agencies चार्ज कर सकती है, और कुछ agencies चार्ज नहीं करती है, documents की बात के और तो सिर्फ और सिर्फ आपका CV होना चाहिए, main और second आपके पास cover letter होना चाहिए, इसके अलावार अगर आपके पास और भी कुछ चीज experience letters होगा, so and so so, तो वो भी आप attach कर सकते हो, अब समझ लेते हैं, work permit की process कैसे होती है, तो पहला आपने job तो find कर लिया, वहाँ तो आप sorted हो चुके हो, second कि आपको power of attorney द agency को declare करता है कि मेरे पास यह position है, तो क्या होता है, इसको labor market test भी कहते है काफी European countries में, तो है न, यह labor market test इसलिए होता था कि अगर vacancy होता है, तो पहले वो लक्जंबर के nationals को देखे, ठीक है, उसके बाद फिर अगर नहीं मिलता है लक्जंबर तो फिर वो European nationals को देखे, अग को, एक certificate issue करती, to hire third country national, जैसे ही certificate आ जाता है, उसके बाद अब जो है, आपका employer, work permit के apply करता है, emigration department में, जो है, ministry of foreign and European affairs में, लक्जंबर में अंदर, अच्छा, इसमें apply करने के बाद, यह सारे documents आपको पहले देने पढ़ेंगे अपने employer को, उसके बाद ही वो इसके लिए apply कर हुए, तो उस case में आपका बहुत जल्दी आ जाता है, और अगर उसमें नहीं हो, तो up to three months तो, अगर up to three months में कोई response नहीं आया, तो आप समझ लीजी का, कि आपका work permit reject हो गया, बट अगर जैसे यहाँ पर आपका work permit का approval आ जाता है, फिर approval आने के बाद, आप अपनी home country से visa ल करना रहता है, फिर उसके बाद आप मान के चल सकते हो, seven to fifteen working days में generally बहुत जल्दी आ जाता है इस case में, तो उस तिने दिन में आपका work visa आ जाता है, तो यह complete process होती है, अब मैं अगर अपनी opinion की बात करूँ इसमें, तो यार देखो, Luxembourg एक small country है, माना कि मैंने salaries काफी expenses भी काफी जादा है, minimum level के अगर living expenses बात करूँ तो 1500 euro, 1500 euro per month होने वाला है, normal के बात करूँ तो 2000 euro per person per month होने वाला है, तो इतने जादा living expenses हो, तो saving का proportion है, वो इतना जादा नहीं बचता है, तो यहाँ पर हर एक देश की अलग-अलग कहानिया है, तो उसके मुकाबले भी amount आप जो है, यहाँ पर save कर सकते हो, और देश जो है, ठंडा देश होने वाला है, जादा लोग नहीं होते, तो है ना थोड़ा सा आप lonely भी यहाँ पर feel कर सकते हो, और सबसे important यहाँ पर चार languages चलती है, Luxembarish, French, German और English, तो कहीं jobs में जब आप जादा apply करोगे ना, तो आपक तो आज का वीडियो, मैं सारी लिंक्स जो है, डिस्क्रिप्शन में में मेंशन कर दूँगा, तो वहाँ से भी आप information और ज्यादा चेक कर सकते हैं, और अगर कुछ doubt आता है, तो आपके पार comment section होता ही है, तो I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आया है, तो like करीगा, comment करीगा मिलते हैं लोग नेक्स वीडियो में, till then, bye-bye, take care guys.